Hello students, welcome to my YouTube channel Navodayan Chemistry Classes. My name is John Saxena. So students, जैसा कि आपको पता है कि पिछले लगभग तीन लेक्चर से हम लोग कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर फोकस कर रहे हैं जो आने वाले एग्जाम हमारा जो होने वाला है IIT-JEE और नीट का जो एग्जाम होने वाला है इस सेशन में, अगस्त वाले सेशन में। सो स्टूडेंट्स, उस वाले क्वेश्चन में जो आपके कुछ इंपॉर्टेंट Concepts जो हैं वो ब्रशअप करने के लिए हम ऐसे कुछ क्वेश्चंस को पिकअप कर रहे हैं। ठीक है, तो आज हम लोग उसी की उसी सीरीज के आज फोर्थ एपिसोड में आ चुके हैं। तो बिना देरी के आज की वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं हमारा पहला क्वेश्चन कौन सा है। सो स्टूडेंट्स, हमारा पहला क्वेश्चन जो आपके सामने लिखा हुआ है वो इस प्रकार से है, the correct statement about ICl5 and ICl4 negative is. मतलब ये कह रहा है कि जो क्वेश्चन जो है इनमें से ये चार ऑप्शंस में से कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट के अबाउट में है। ठीक है, तो आप अगर आप यहाँ पर जो ऑप्शंस लिखे हुए अगर आप उनसे गो थ्रू होंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर जितने भी ऑप्शंस लिखे हुए हैं वो सारे के सारे ज्योमेट्री पर बेस्ड हैं, फिर इसके शेप पर बेस्ड हैं। तो आप अब तक समझ गए होंगे कि हमारे क्वेश्चन जो है वो कौन सी थ्योरी सॉल्व होने वाला है। ये सॉल्व हो जाएगा हमारा VSEPR theory के कॉन्सेप्ट से। समझ में आ रही है आपको बात है? ठीक है, तो सबसे पहले हमारा फिर आपको पता है क्या करना हमको है। हमारे पास ये दो मॉलिक्यूल जो लिखे हुए हैं, कौन कौन से मॉलिक्यूल्स हैं, ICl5 और क्या है यहाँ पर ICl4 negative ion लिखा हुआ है। हमको सबसे पहले इनके जो स्ट्रक्चर जो है वो हमको पता कर लेना है, उससे हमारा ऑप्शन जो है हमको पता चल जाएगा इसमें। ठीक है, सबसे पहले हम लोग इसको कंसिडर कर लेते हैं। तो हमारे इसमें सेंट्रल एटम कौन सा प्रेजेंट है, आयोडीन, यानी कि आयोडीन के वैलेंस में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, क्योंकि वो हेलोजन है इसलिए उसके इलेक्ट्रॉन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स में कितने होंगे, उसमें सेवन होंगे। ठीक है, और साथ में इसमें क्लोरीन कितने अटैच्ड हैं, फाइव, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है तो और कुछ काम को नहीं करना। इसको जब टू से डिवाइड करेंगे तो पता चलेगा कि इसमें कितने इलेक्ट्रॉन पेयर्स आएंगे, इसमें सिक्स इलेक्ट्रॉन पेयर्स है, लेकिन इस मॉलिक्यूल में बॉन्डेड कितने सिर्फ है, फाइव क्लोरीन्स है। इसका मतलब इनमें से भी फाइव तो बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे और बाकी बचा हुआ क्या होगा, इसमें एक लोन पेयर होगा। ठीक है, हमारा फिर वही क्राइटेरिया आएगा यहाँ पर कि अगर मान लीजिए छह इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं और अगर सारे के सारे बॉन्ड पेयर हुआ करते हैं तो ज्योमेट्री क्या होती है, आपको पता है कि अगर मान लीजिए छह इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं, छह के छह अगर बॉन्ड पेयर हो जाते हैं तो हमारी ज्योमेट्री जो होती है वो कहलाती है ऑक्टाहेड्रल। ठीक है, तो देखिए हमको उस हिसाब से इसमें अरेंज कर लेते हैं। हमारे इसमें सेंट्रल एटम कौन सा है, आयोडीन। तो आयोडीन के अराउंड देखिए क्या होता है, इसमें छह में से चार बॉन्ड्स जो होते हैं वो तो एक स्क्वायर प्लेन में लाई करते हैं, बाकी एक बॉन्ड ऊपर आता है और एक बॉन्ड प्लेन के नीचे आता है। ठीक है, आपको हमने जब VSEPR theory पढ़ाई थी तो आपको याद भी होगा इस बारे में। ठीक है, इसमें देखिए क्लोरीन जो है, क्लोरीन को कितने अरेंज कर रहे हैं इसमें फाइव है, तो पांच में से चार क्लोरीन जो होते हैं वो तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर इसके एक प्लेन में अरेंज हो जाएंगे जाकर के। ठीक है, और बाकी एक जो बचा हुआ क्लोरीन जो है वो कहाँ चला जाएगा, इस टॉप पर। अब देखिए हमने क्या बताया था इसमें क्या एक लोन पेयर भी अवेलेबल है, तो लोन पेयर क्या हो जाएगा, ये जो हमारे पास पोजीशन जो बची हुई है यहाँ पर लोन पेयर ऑक्यूपाई हो जाएगा। तो आपको ध्यान भी होगा कि इस टाइप की जो शेप होते है वो क्या कहलाता है इसमें, ये देखिए क्या हो रहा है कि प्लेन कैसा है इसका, स्क्वायर है, और यहाँ पर क्या ऊपर एक टॉप पर एक क्लोरीन लगा हुआ है। तो अगर आप इसका स्ट्रक्चर ध्यान से देखेंगे जा करके तो ये कुछ इस प्रकार से अरेंज हो रहा है। देखिए ये नीचे का स्क्वायर प्लेन मान लीजिए इसमें, और क्या यहाँ पर है ये सारे के सारे बॉन्ड जो है वो ऊपर जब मिलेंगे जा करके तो एक पिरामिड फॉर्म करेंगे, उसका बेस कैसा होगा, स्क्वायर। तो ये वाली ज्योमेट्री क्या कहलाएगी हमारी, ये वाली कहलाएगी स्क्वायर पिरामिडल, ठीक है। इसका मतलब आई सी एल फाइव का स्ट्रक्चर यहाँ पर क्या पता लग गया हमको, वो होना चाहिए स्क्वायर पिरामिडल। तो देखिए आप ध्यान रखिएगा कि आपके मैक्सिमम क्वेश्चन ऐसे सॉल्व हो जाएंगे। आप क्या किया कीजिए, आपको जब एक आधा क्वेश्चन सॉल्व हो जाए फिर उसका कोई पार्ट सॉल्व हो जाए तो आप उसमें ऑप्शंस को एलिमिनेट करने की कोशिश किया कीजिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा हुआ है कि बोथ आर आइसो स्ट्रक्चर, इसमें दोनों की बात कर रहा है, इसका मतलब हमको भी सेकंड वाला ही पता करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या लिखा है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, इसमें लिखा है स्क्वायर पिरामिडल, इसमें लिखा है स्क्वायर पिरामिडल। इसका मतलब हमारा ये जो बी ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा, यहाँ से एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है। आपको तीनों में सेलेक्ट करना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि आई सी एल फोर नेगेटिव जो है उसका स्ट्रक्चर क्या होगा जाकर के। तो आयोडीन के वैलेंस शेल में सेवन इलेक्ट्रॉन्स प्लस क्लोरीन कितने हैं, फोर, और देखिए यहाँ पर क्या है एडिशनल नेगेटिव चार्ज, इसका मतलब इसमें एक इलेक्ट्रॉन को ऐड कर देना है। इसको जब टू से डिवाइड करेंगे तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन पेयर मिलेंगे हमको जाकर के, इसमें सिक्स इलेक्ट्रॉन पेयर्स मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर क्या है, एक चार क्लोरीन अटैच्ड है, इसका मतलब इसमें क्या है चार बॉन्ड पेयर हो जाएंगे और बाकी बचे वो क्या हो जाएंगे, दो इसमें लोन पेयर हो जाएंगे, ठीक है। जैसे हमने आपको बताया भी था, मान लीजिए छह इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं और सारे के सारे बॉन्ड पेयर हुआ करते हैं, तो ज्योमेट्री उसकी क्या होती है, वेरी गुड, वो ज्योमेट्री हुआ करती है ऑक्टाहेड्रल है। देखिए क्या हो जाएगा, इसमें आयोडीन सेंटर में रहेगा, इसके एक प्लेन में चार बॉन्ड्स लाई करेंगे और वो प्लेन कैसे शेप होगा उसका स्क्वायर, और एक बॉन्ड जो है वो प्लेन के ऊपर और एक बॉन्ड प्लेन के नीचे आ जाएगा, ठीक है। हमको क्या करना है, इसमें चार बॉन्ड पेयर अटैच कर, अरेंज करना है, इसका मतलब क्या है, इसमें हमको चार क्लोरीन अटैच करने हैं, तो वो कहाँ पर आ जाएंगे, वो इसी प्लेन में लाई कर जाएंगे चारों के चारों क्लोरीन। और जो बचा हुआ क्या देखिए एक है नेगेटिव चार्ज, यानी कि वो और हमारे क्या है इसमें दो लोन पेयर वैसे भी हैं, तो इसका मतलब एक लोन पेयर जो वो उस प्लेन के ऊपर आ जाएगा और एक लोन पेयर इस प्लेन के नीचे आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए जो सारे के सारे क्लोरीन जो है वो कैसे एक प्लेन में अरेंज हो रहे हैं, स्क्वायर प्लेन में अरेंज हो रहे हैं, और ये आयोडीन जो है वो उनके डायगोनल के सेंटर पे प्रेजेंट है यहाँ पर है, ठीक है। तो ये प्लेन कैसा है, स्क्वायर है, तो इसलिए इस ज्योमेट्री को क्या बोला जाता है, ये ज्योमेट्री कहलाती है स्क्वायर प्लेनर, ठीक है। तो हमने अभी आपको पीछे बताया भी था कि आई सी एल फाइव की ज्योमेट्री क्या आई थी, वो आई थी जाकर के स्क्वायर पिरामिडल, और ये जो आई सी एल फोर नेगेटिव जो है इसकी ज्योमेट्री क्या आई है, स्क्वायर प्लेनर। तो इससे देखिए हमारा आंसर कौन सा मैच हो जाएगा, ये देखिए डी वाला ऑप्शन जो लिखा हुआ है I C L five is square pyramidal and I C L four negative is square planar. तो हमारा इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, डी ऑप्शन एग्जैक्टली इसमें करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ रही है आपको बात है, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। सो स्टूडेंट्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो भी इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है, वेस्पर थ्योरी पर। कह रहा है कि the shape oblique structure of X C five negative and xenon oxygen three and flow F two respectively are, मतलब दो मॉलिक्यूल जो दिए गए इनके ज्योमेट्री के बारे में पूछा जा करके। देखिए हमने आपको पहले बताया कि हम लोग ऐसे क्वेश्चंस को पिकअप कर रहे हैं जो पहले आ चुके हैं, आप इसको बोल सकते हैं एक तरह से ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, प्रीवियस एग्जाम के क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि ट्वेंटी ट्वेंटी का जो सितंबर शिफ्ट में जो एग्जाम हो जाएगा सेकंड सितंबर को, उसकी सेकंड शिफ्ट का यहाँ पर क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए इसमें क्या करना है फिर है यहाँ पर इस पहले इस वाले की हम ज्योमेट्री फाइंड कर लेते हैं। तो क्या इसमें जीनॉन के वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, क्योंकि वो नोबल गैस ऐसी है, उसके वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे, एट प्लस अब देखिए फ्लोरीन कितने अटैच्ड हैं, फाइव, ठीक है। और देखिए यहाँ पर क्या एक नेगेटिव चार्ज भी एक्स्ट्रा लगा हुआ, तो हमें हमको क्या करना पड़ेगा इसमें, जब हम इसमें वन को ऐड करेंगे जाकर के तो हमको क्या मिलेंगे इसमें सेवन इलेक्ट्रॉन पेयर्स मिलेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे फ्लोरीन कितने अटैच्ड हैं, फाइव, इसका मतलब सेवन इलेक्ट्रॉन पेयर्स में से फाइव तो बॉन्ड पेयर हो जाएंगे और बाकी बचे हुए दो क्या हो जाएंगे, वो लोन पेयर। हमारी फिर से वही अप्रोच आएगी यहाँ पर, हमारे यहाँ पे सात इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं और सारे के सारे अगर बॉन्ड पेयर हुआ करते हैं तो वो ज्योमेट्री क्या कहलाती है, आपको याद भी होगा, वेरी गुड, वो ज्योमेट्री कहलाती है पेंटागोनल बाइपिरामिडल। तो उस वाले केस में क्या होता है कि जो सेंट्रल एटम यानी जीनॉन जो है वो सेंटर में आ जाएगा और बाकी इसके अराउंड जो होते हैं कि पांच जो बॉन्ड जो होते हैं वो एक प्लेन में लाई करते हैं, एक बॉन्ड प्लेन के ऊपर आ जाता है और एक बॉन्ड इस पेंटागोनल प्लेन के नीचे आ जाएगा। हमको क्या करना है, हमको यहाँ पर से फाइव फ्लोरीन को अटैच करना है करके। तो देखिए एक फ्लोरीन यहाँ पर, एक यहाँ पर, मतलब जो पांचों के पांचों फ्लोरीन जो है वो एक प्लेन में लाई कर जाएंगे और उस प्लेन का शेप भी कैसा होगा आपको पता भी है, वो क्या शेप होगा उसका, पेंटागोनल शेप होगा जा करके। और हमको क्या करना है, इसमें दो लोन पेयर्स जो बचे हुए हैं वो इस प्लेन के जो एक्सियल पोजीशन जो है वहां पर अरेंज हो जाएंगे। देखिए सारे के सारे बॉन्ड कहाँ पर एक प्लेन में लाई कर रहे हैं और प्लेन का शेप कैसा है, पेंटागोनल है। इसका मतलब ये जो X C, X C five, F five negative का जो शेप है वो कैसा हो जाएगा इसमें, पेंटागोनल प्लेनर। समझ में आ रही है आपको बात है। अगर आप देखिए इसमें ध्यान से देखेंगे इसमें ऐसा एक ही ऑप्शन है, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि पेंटागोनल प्लेनर ज्योमेट्री जो है वो एक्स सी एफ फाइव की, तो हमारा एक ही ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। कौन सा वाला ऑप्शन है वो, ए वाला। अगर आप चाहें तो टैली करने के लिए इसमें ट्राइगोनल बाइपिरामिडल इस वाले की ज्योमेट्री निकाल भी सकते हैं, ठीक है। पहले आपको इसको बताते रहें किस प्रकार से निकालना है। देखिए आप एक चीज ध्यान रखिएगा कि ज़ेनॉन के जो कंपाउंड्स होते हैं, फिर कई और, और भी कंपाउंड्स होते हैं, उनमें अगर मान लीजिए ऑक्सीजन एटम प्रेजेंट है तो आप उसको काउंट मत कीजिएगा इलेक्ट्रॉन पेयर्स को कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, जीनॉन, जीनॉन इसका मतलब क्या हो जाएगा, उसके वैलेंस शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स प्लस हमने क्या बताया आपको, ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन्स को काउंट नहीं करना। आप मान लीजिए यहाँ पे ऑक्सीजन है वो डिसअपियर हो चुका है, वैनिश हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पे फ्लोरीन कितने लगे हुए हैं, दो, इसका मतलब इसमें दो ऐड करके जब इसको टू से डिवाइड करेंगे तो कितने मिलेंगे हमको, इसमें फाइव इलेक्ट्रॉन पेयर्स मिलेंगे, ठीक है। और फाइव इलेक्ट्रॉन पेयर्स है, लेकिन अब देखिए क्या इसमें ये मत समझिएगा यहाँ पे पांच इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं तो यहाँ पर इसमें सिर्फ दो फ्लोरीन अटैच होंगे, हैं तो यहाँ पर ऑक्सीजन भी अटैच्ड है, इसका मतलब क्या हो जाएगा पांच इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं और पांचों के पांचों क्या हो जाएंगे इसमें बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। समझ में आ रही है आपको बात है। अच्छा, अगर पांच बॉन्ड पेयर जो होते हैं वो किस प्रकार से अरेंज होते हैं करके हैं, आपको ध्यान भी होगा कि जीनॉन सेंटर में आ जाएगा, तीन बॉन्ड जो होंगे वो एक प्लेन में लाई करेंगे और बाकी एक बॉन्ड प्लेन के ऊपर और एक बॉन्ड प्लेन के कहाँ आ जाएगा, नीचे। इसका मतलब देखिए हमारे पास फ्लोरीन जो है, फ्लोरीन दोनों एक्सियल पोजीशन पे आ जाएंगे इस प्रकार से। और आप जानते हैं कि ऑक्सीजन और जीनॉन के बीच में कौन सा बॉन्ड बनता है, डबल बॉन्ड बनता है। इसका मतलब यहाँ पर ऑक्सीजन डबली बॉन्डेड, यहाँ पर भी डबली बॉन्डेड ऑक्सीजन और यहाँ पर भी डबली बॉन्डेड ऑक्सीजन हो जाएगी, ठीक है। तो इसकी ज्योमेट्री क्या कहलाएगी, आप जानते हैं कौन सी ज्योमेट्री है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, ठीक है। तो हमारा आंसर भी इसमें वेरीफाई हो गया है, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट और थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं।
तो स्टूडेंट्स हमारा थर्ड क्वेश्चन जो है वो किस प्रकार से है, लिखा हुआ a group 15 element which is a metal and forms a hydride with strongest reducing power among group 15 hydrides the element is. मतलब कह रहा है कि एक हमारे पास ग्रुप 15 एलिमेंट जो है वो किस फॉर्म में, देखिए इसमें एक हिंट भी गिवन है, क्या है वो एक मेटल है, ठीक है। अच्छा देखिए अगर मान लीजिए ग्रुप 15 एलिमेंट के हम लोग सीरीज लिखते हैं वो क्या होती है, nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony and last में कौन सा एलिमेंट होता है, बिस्मथ। अच्छा आप ये भी जानते हैं कि जब भी हम किसी पर्टिकुलर पीरियड में डाउनवर्ड्स बढ़ते जाकर के डाउन द ग्रुप हम रीच करते हैं तो क्या होता है कि मेटेलिक कैरेक्टर जो होता है वो इंक्रीज करता जाता है। समझ में आ रही है आपको बात है? इसका मतलब सबसे टॉप मोस्ट एलिमेंट जो होगा नॉन मेटल होगा, ठीक है, और सबसे नीचे वाला एलिमेंट कौन सा होगा, वो मेटल होगा, ठीक है। और वैसे भी रियलिटी में क्या होता है कि टॉप जो एलिमेंट्स होते हैं ये नॉन मेटल्स होते हैं, आर्सेनिक और एंटीमनी जो होते हैं वो मेटलॉइड्स होते हैं, ठीक है। और जो बिस्मथ जो होता है वो क्या होता है, बिस्मथ है कैसा क्या होता है उसमें मेटल, ठीक है। तो आप ये देखिए तुम्हारा आंसर ऐसे पहले इसमें क्या होता है कि बिस्मथ हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। अच्छा अगर इसमें चेक करना आते हैं कि रिड्यूसिंग पावर सबसे ज्यादा किसकी अच्छी हो गया करके, ठीक है। तो अगर मान लीजिए हम लेट कर लेते हैं कि इन सबके हाइड्राइड्स की फॉर्मेशन हो जाएगा करके, हम इसमें मान लीजिए नाइट्रोजन और हाइड्रोजन जो होते हैं उनका साइज जो होता है अप्रॉक्स रीजनेबल होता है, एक तरह से सिमिलर बोल सकते हैं उसमें। मान लीजिए हमारा हाइड्रोजन जो है साइज का है और नाइट्रोजन थोड़ा सा बड़े साइज का है, ठीक है। नीचे बढ़ते हैं इसमें हाइड्रोजन तो उतने साइज का ही रहेगा लेकिन फास्फोरस क्या जाएगा उसका साइज हल्का सा बड़ा हो जाएगा। अब इसी प्रकार से हम जैसे मान लीजिए बिस्मथ के पास पहुंचेंगे जाकर के, बिस्मथ में, बिस्मथ में क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन तो सेम ही रहेगा लेकिन जो हमारे पास बिस्मथ का साइज जो है वो हाइड्रोजन के रेस्पेक्ट में क्या हो जाएगा, काफी बड़ा हो जाएगा। अब देखिए इस पास हम कहना क्या चाहते हैं, आप ये बताइए कि अगर मान लीजिए आपकी दोस्ती जो होती है जाकर के, दोस्ती आपके, आपके जो अपने क्लासमेट होते हैं उन सबसे अच्छी होती है या फिर आपके सीनियर से या फिर जूनियर से? आपने सही बताया कि आपके जो क्लासमेट्स जो होते हैं उनसे आप थोड़ा ज़्यादा इन्वॉल्व रहते हैं, आप उनसे ज़्यादा थोड़ा घुले मिले घुले मिले रहते हैं जाकर के। क्यों? क्योंकि वो आपसे थोड़ा सा रीजनेबल होते हैं, आपके लेवल के होते हैं, आप उनकी बात समझ सकते हैं और वो आपकी बात समझ सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पर भी समझ लीजिए कि जो रीजनेबल साइज इनका होता है, इन एटम्स का रीजनेबल साइज जो होता है, उनकी वजह से उनके बीच में बॉन्डिंग जो होती है वो अच्छे से बनती जा करके है। समझ में आ रही है आपको बात है, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा कि जो जिन एटम्स जो आपस में जिनका साइज जो होता है वो काफ़ी रीजनेबल और कंपेरेबल होगा, उनके बीच में उतना ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा जाकर के। समझ में आ रही है आपको बात है। इसका मतलब सबसे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड किसमें बनेगा, ये नाइट्रोजन हाइड्रोजन के बीच में, और सबसे वीक बॉन्ड किसके बीच में बनेगा, बिस्मथ और हाइड्रोजन के बीच में। समझ में आ रही है बात है। और आप जानते हैं कि जो जितना वीक बॉन्ड होगा वो उतना आसानी से ब्रेक हो जाएगा। इसका मतलब बिस्मथ और हाइड्रोजन के बीच में जो बॉन्ड होगा वो काफी इजीली ब्रेक हो जाएगा, और ब्रेक हो जाने की वजह से क्या होगा, हमको हाइड्रोजन जो है वो उतना इजीली अवेलेबल हो जाएगा। और आप जानते हैं कि जो हमको हाइड्रोजन इजीली अवेलेबल करा देगा वही हमारा उतना अच्छा हाइड्राइड हो जाएगा, फिर उतना अच्छा वो रिड्यूसिंग एजेंट हो जाएगा। समझ में आ रही है आपको बात है। तो इस आप दोनों ऑर्डर चेक कर सकते हैं कि देखिए इस वाली सीरीज में क्या है कि हमें मेटल मिल गया, मेटल सिर्फ एक ही प्रेजेंट है, तो हमारा ऑप्शन जो है वो आंख बंद करके कौन सा हो जाएगा, इसमें डी वाला, यानी कि फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। और आप चाहे तो उसमें ऐसे भी चेक कर सकते हैं। समझ में आ रही है आपको बात है, वेरी गुड। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हैं।
सो स्टूडेंट्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये हमारी जो अभी अप्रैल वाली शिफ्ट जो हुई थी 2021 में, ये उसमें आया हुआ क्वेश्चन, ठीक है। ये थोड़ा क्रॉप करने में, क्योंकि देखिए ये जो इमेज थोड़े सी क्वेश्चन बड़ा लग रहा है इसलिए तो इसको क्रॉप करने में जो शिफ्ट का जो आंसर जो था उसमें नाम लिखा हुआ वो थोड़ा सा कट गया उसमें क्रॉप करने में, लेकिन ये क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें कह रहा है कि हमारे पास ये जो एनिलीन का एनिलीन प्रेजेंट है, इसमें देखिए इसकी N A N A two plus H C L से रिएक्शन करा रहे हैं। सच में आपको बात आपको याद भी होगा कि अगर मान लीजिए किसी भी एनिलीन की या फिर अमाइन की जब reaction N A N O two plus H C L से कराई जाती है, एरोमेटिक अमीन की है, तो इस वाली रिएक्शन को क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है डाई एजोटाइजेशन। समझ में आ रही है आपको बात है, इसे क्या बोला जाता है, डाई एजोटाइजेशन। और ये जो मिक्सचर कहलाता है, ये मिक्सचर जो होता है मिला क्या इस, इसको क्या बोलते हैं, इसे कहा जाता है नाइट्रस एसिड। समझ में आ रही है आपको बात है, इसे क्या बोलते हैं हम लोग, है नाइट्रस एसिड। अच्छा इसमें आगे क्वेश्चन पढ़ते जाकर के इसमें कह रहा है, देखिए इसमें बीच में एक्स एलिमेंट का नाम लिखा हुआ है और बाद में कह रहा है जब उस एक्स यहाँ पर जो फॉर्म होगा उसको जब हम किसी आई ए वाली कंडीशन में जब उसको रिएक्ट कराएंगे तो वो जाकर क्या बना देगा, इसमें फिनॉल बना देगा। समझ में आ रही है आपको बात है। तो इसमें आगे कह रहा है कि in the above chemical reaction intermediate X and reagent oblique condition A R, मतलब इसमें जो रिएजेंट और कंडीशंस के बारे में पूछा जाए करके वो। अब देखिए मान इसको हम रिएक्शन को बिना इसको देखे हम कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं तो देखिए क्या है, बेंजीन ऊपर क्या लगा हुआ इसमें एन एच टू, यानी कि यहाँ पे एनिलीन की बात कह रहा है, इसमें एनिलीन की रिएक्शन जब नाइट्रस एसिड, ये जो लिखा हुआ ऊपर है N A N O two plus H C L से जब कराई जाती है तो ये फॉर्म कर देता है, यहाँ पर है डाइएजोनियम सॉल्ट फॉर्म कर देगा। समझ में आई आपको बात है, क्या फॉर्म कर देगा ये, डाइएजोनियम सॉल्ट। अब देखिए यहाँ पे डाइएजोनियम हम लोग क्यों बोलते हैं करके, क्योंकि ध्यान रखिएगा कि जब नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है इसे बोला जाता है एजो बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड बोला जाता है, azo bond. Nitrogen and nitrogen के बीच में जो डबल बॉन्ड होता है उसे कहा जाता है एजो बॉन्डिंग या फिर एजो बॉन्ड। तो देखिए ये वाला स्ट्रक्चर जो है ना इसमें दो नाइट्रोजन लगे हुए हैं, इसमें, इसका मतलब इसमें कौन सा बॉन्ड प्रेजेंट होगा, एजो बॉन्ड प्रेजेंट होगा, इसीलिए इसे बोला जाता है डायजोनियम सॉल्ट। समझ में आ रही है आपको बात है। अब देखिए इसमें क्या कर रहा है हमको इसमें फिनॉल में कन्वर्ट करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना होता है। ये जो हमारे पास कंपाउंड बनाया करके इसको सिंपली हम लोग अगर इसकी हाइड्रोलिसिस कर देते हैं हीट के प्रेजेंस में तो ये हमारा कन्वर्ट हो जाता है फिनॉल में। समझ में आ रही है आपको बात है। आपने ट्वेल्थ में पढ़ा भी होगा कि जो यहाँ पर एनिलीन में हमारे पास अमीन अमाइन ग्रुप जो प्रेजेंट होता है इसको डायरेक्टली रिमूव करना काफी मुश्किल होता है, इसीलिए रिएक्शन को कंप्लीट करने के लिए पहले हमें उस जो हमारे पास एनिलीन जो होता है उसको पहले डायजोनियम सॉल्ट में कन्वर्ट करते हैं, उसके बाद हम आगे प्रोसीड करते जा करके, ठीक है। तो देखिए अब हमें पता लगा कि ये हमारा क्या हो जाएगा एक्स, यानी कि हमारा ये जो डायजोनियम सॉल्ट जो बना है वो हमारा एक्स हो जाएगा। और इसमें कह रहा है कि रिएक्शन कंडीशन के बारे में पूछा जा करके तो वो क्या हो जाएगी एच टू यानी कि हाइड्रोलिसिस और डेल्टा, यानी तो हमारे इसमें ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, देखिए कौन सा ऑप्शन इसमें है, ये थर्ड वाला ऑप्शन जो है यही मिल रहा है, ठीक है। तो इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट है, थर्ड वाला ऑप्शन करेक्ट है। सच मारिए आपको बात है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग हैं।
सो स्टूडेंट्स ये वाला क्वेश्चन जो है वो सेम सेम शिफ्ट का ही है, अप्रैल वाली शिफ्ट का ही है। देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि मैचिंग वाला क्वेश्चन है। तो देखिए इसमें डिफरेंट प्रोसेस के नाम लिखे हुए, लिस्ट मैंने हमारा जो कॉलम वन जो है इसमें यहाँ पर डिफरेंट इंडस्ट्रियल प्रोसेस के नाम लिखे हुए, इनका एप्लीकेशन जो होता है वो किसकी मदद से प्रिपेयर किए जाते हैं, फिर उनके बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो देखिए इसमें पहला ऑप्शन जो है वो कह रहा है कि हेबर प्रोसेस। तो देखिए आप जब भी मैचिंग वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, आपको आता है अच्छे से कैसे सॉल्व करना है, सिंपल कीजिए, आप इसमें ए लिख लिया कीजिए, बाद में उसमें आप ऐसे चेक कीजिए कि इसमें हेबर प्रोसेस, हमको आपको पता है कि हेबर प्रोसेस जो होता है वो किस लिए प्रोड्यूस होता है, वो अमोनिया को बनाने के लिए उसके आता है। देखिए इसमें कौन सा ऑप्शन हमको मिल रहा है करके, ये देखिए N S three ammonia synthesis, ये कौन से नंबर पे है, थर्ड। तो आप इसको इसमें ये ए टू थर्ड लगा लीजिए। अब इसमें आप चेक कर लीजिए कि इसमें हमने क्या बताया आपको, एलिमिनेशन वाले मेथड जो होती है उसको यूज करना काफी ईजी रहता है। इसमें क्या है, आप इसमें देखिए कि चार ऑप्शन में से देखिए कि ए में थर्ड किसमें कैसे मिल रहा है। तो देखिए इसमें जो हमारा सेकंड और थर्ड ऑप्शन जो है उसमें ये वाली चीज मैच हो रही है, इसका मतलब हमारा जो इसमें ये वाला ऑप्शन है और ये डी वाला ऑप्शन जो है आप इसको क्या कर दिए यहाँ से इसमें एलिमिनेट कर दीजिए। समझ में आ रही है आपको बात? ये वाला आप इसमें हटा दें, आप, आप इसमें दो में से आप इसमें सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। आगे कह रहा है कि इसमें ओस्टवाल्ड प्रोसेस, समझ में आ रही है आपको बात है? आप जानते हैं कि ओस्टवाल्ड प्रोसेस जो होता है वो किस लिए, किसके कौन से रिएक्शन के लिए होता है, वो होता है नाइट्रिक एसिड बनाने के लिए। समझ में आ रही है आपको बात? इसका मतलब क्या है इसमें कि बी में कौन सा मिल जाएगा हमको, बी में हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो है वो बन जाएगा। तो देखिए इसमें बी वन कौन सा मिल रहा है, हमारा थर्ड वाला है, इसका मतलब सिंपली इसमें आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड वाला आंसर हो जाएगा। आप चाहें तो आगे भी इसमें चेक कर सकते हैं। इसमें कह रहा है कि सी जो है इसमें वो फोर्थ हो जाएगा। आप जानते हैं कॉन्टेक्ट प्रोसेस जो होता है वो एच टू एस फोर बनाने के लिए यूज किया जाता है। और ये, ये यह ध्यान रखिएगा इसमें आप ये चीज लिखा हॉल हेरोल्ड प्रोसेस, ये नाम जो होता है अक्सर बच्चे भूल जाते हैं इसमें किस चीज में आता है, क्योंकि देखिए ये तो नॉर्मल प्रोसेस होते हैं तो सबको पता होते हैं, लेकिन ये जो टॉपिक जो होता है ये आपको याद भी होगा, ये आपने मेटलर्जी जो आपने चैप्टर जो होता है उसमें आपने पढ़ा होगा, ये जो होता है ये एल्यूमिनियम के एक्सट्रैक्शन के लिए यूज किया जाता है। समझ में आ रही है आपको बात है? आपको ध्यान भी होगा कि जब वो उसमें कार्बन के कैथोड और कार्बन के एनोड वाले वेसल में जब इसमें कॉपर का जो सोल्यूशन जो होता है उसमें N A three A L F six यानी क्रायोलाइट को मिक्स करके जब उसमें इलेक्ट्रिसिटी पास करी जाती है तो उससे एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट कर लिया जाता है। तो ये जो प्रोसेस जो होता है उसे क्या बोला जाता है, हॉल हॉल हेराल्ड प्रोसेस बोला जाता है। तो आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिलहाल हमारा इस वाले क्वेश्चन का आंसर क्या है, इसमें थर्ड वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। सो स्टूडेंट्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो कह रहा है कि if A B four molecule is a polar molecule a possible geometry of A B four molecule is. अब देखिए इस क्वेश्चन को अप्रोच करना काफी इजी है। आप इसमें देख लीजिए, इसमें ज्योमेट्री क्या क्या लिखी हुई कह रहा है कि square pyramidal, tetrahedral, square planar, rectangular planar. अब ये तो ज्योमेट्री होती नहीं, इसका मतलब ये तो पहले से यहाँ से कट जाएगा इसमें से, ठीक है। अब देखिए आप इसको हम इसमें रफली ड्रॉ करके देख लेते हैं। Square pyramidal, square pyramidal geometry में क्या होता है, पहली बात इसमें सेंट्रल एटम कौन सा है, ए, यानी कि ए जो है वो बीच में आ जाएगा।
स्क्वायर पिरामिडल, इसका मतलब इसका बेस कैसा होगा, स्क्वायर होगा जाकर के, और पिरामिडल कह रहा है इसका मतलब एक एटम इसके ऊपर भी होगा। तो देखिए हमको कितने एटम चाहिए होंगे इसमें, 1 2 3 4 5, लेकिन हमारे पास बी कितने अवेलेबल है, सिर्फ और सिर्फ 4 अवेलेबल है, और लेकिन इसमें डिमांड कितनी है इस वाली ज्योमेट्री की है 5, इसका मतलब ये, ये हमारा ए वाला ऑप्शन जो है वो भी कैंसिल हो जाएगा इसमें, ठीक है। अब देखिए बचते कौन कौन है इसमें, टेट्राहेड्रल और स्क्वायर प्लेनर। अब देखिए क्या है, अगर मान लीजिए ए यहाँ पर है, टेट्राहेड्रल वाले केस में क्या होगा, बी जो होते एक ऊपर हो जाएगा और बाकी तीन जो बी जो है हमारे पास अवेलेबल है वो कहाँ जाएंगे, नीचे आ जाएंगे। स्क्वायर प्लेनर की बात करते हैं तो उसमें ए जो है वो सेंटर में आ जाएगा और बाकी इसके अराउंड जो हमारे पास स्क्वायर प्लेन अवेलेबल होगा इसके जो वर्टेक्स है इनमें क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। देखिए अब इसमें कह रहा है कि इनमें से पोलर मॉलिक्यूल कौन होगा जाकर के। अब अगर मान लीजिए हम किसी भी डायरेक्शन में इसमें चेक कर लेते हैं, अब देखिए इसमें क्या है कि अगर इस वाले केस में हम लोग मेजर करते जा करके हैं तो देखिए क्या इसमें बी और ए के बीच में जो बॉन्ड है वही इसके अपोजिट में भी है। अगर मान लीजिए इसमें लेट कर लेते हैं कि लेट हमारा जो बी जो इसमें वो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, मान लीजिए इस चीज़ के बारे में, क्योंकि पोलर की बात कर रहा है, इसका मतलब जाहिर सी बात दोनों में से कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम जरूर होगा। अगर इसमें एक पल के लिए लेट कर लेते हैं हमारा बी जो है वो ए से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसका मतलब क्या होगा, वो डेंसिटी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। तो देखिए अगर मान लीजिए हमारा ये वाला बॉन्ड ये वाला बॉन्ड आपस में सिमिलर है, देखिए बी जो है वो जितना अपने लिए अट्रैक्ट करेगा उतना ये वाला बी जो है अपने अपने लिए अट्रैक्ट करेगा, इसका मतलब ये वाला इसका रिजल्ट कितना हो जाएगा, जीरो। सिमिलरली जितना बी इस वाले ए से अपने तरफ अट्रैक्ट करेगा उतना ये वाला बी जो यहाँ से अपने अट्रैक्ट करेगा, इसका मतलब इस वाले का डायपोल मोमेंट इस पूरे मॉलिक्यूल कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। लेकिन इस वाले केस में क्या है, ये बी जो है अपनी तरफ के लिए, ये अपनी तरफ के लिए, ये अपनी तरफ के लिए, इसका मतलब इसका नेट डायपोल किधर के लिए हो जाएगा, इधर के लिए, और इस वाले का उधर के लिए। लेकिन इसमें डायपोल एडजस्ट करेगा क्योंकि ये अकेला इधर के लिए इसमें अट्रैक्शन होगा जाकर के, अकेला डायपोल मोमेंट इधर के लिए आएगा, लेकिन इसमें क्या होगा, ये तीन का रिजल्टेंट आएगा। तो इसका मतलब कह रहा है कि the possible geometry A B four, A B four molecule वो कैसा होना चाहिए, पोलर मॉलिक्यूल, इसका मतलब वो कौन सा आंसर हो जाएगा इसमें हमारा टेट्राहेड्रल, इसका मतलब इसमें बी ऑप्शन ठीक है। समझ में आ रही है आपको बात है। देखिए मैं इसको क्यों कैसे रिवाइज कर रहे थे, रेक्टेंगुलर प्लानर ज्योमेट्री तो होती है वो तो होती नहीं फिलहाल इस वाले केस में, स्क्वायर पिरामिडल क्योंकि उसमें पांच मॉलि-, पांच आइटम होने चाहिए, वो हमारे पास कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है। इस बार बस, बचते हमारे पास कौन कौन से हैं, टेट्राहेड्रल और स्क्वायर प्लेनर। स्क्वायर प्लेनर जो होता है वो कैसा होता है, वो सिमेट्रिक मॉलिक्यूल बन जाता है जाकर के, और सिमेट्रिक वजह से इसका डायपोल मोमेंट कितना हो जाता है, जीरो। तो इसका मतलब ये पोलर मॉलिक्यूल नहीं होगा। बचता कौन सा है, टेट्राहेड्रल, ठीक है। तो हमारे इसमें आंसर कौन सा हो जाएगा, बी। समझ में आ रही है आपको बात है। चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। सो स्टूडेंट्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो एसर्शन टाइप का क्वेश्चन है। देखिए इसमें क्या लिखा, हमारा एसर्शन को पहले पढ़ लेते हैं। कह रहा है कि lithium halides are somewhat covalent in nature, ठीक है। तो देखिए लिथियम हैलाइड जो होता है वो क्या होता है, एल I अब देखिए आप जानते हैं कि लिथियम जो होता है वो अपने ग्रुप में सबसे छोटा कैटायन बनेगा जाकर के, ठीक है। हमने आपको फैजान में आपको बताया भी था कि कैटायन का साइज जितना स्मॉल होता है उसमें उतना न्यूक्लियर चार्ज होता है, इसी वजह से वो उतना ज़्यादा पोलराइजेशन कॉज कर पाता है। समझ में आ रही आपको बात है। और जितना ज़्यादा पोलराइजेशन होता है उतना ज़्यादा कोवेलेंट नेचर होता है। तो सिमिलरली इसका मतलब हमारा असर्शन जिसमें लिखा हुआ ए स्टेटमेंट जो है वो क्या है, बिल्कुल है करेक्ट स्टेटमेंट है। समझ में आ रही आपको बात है, ठीक है। अच्छा, इसका रीजन इसमें गिवन इसमें क्या कह रहा है कि lithium possess high polarisation capability, ठीक है। अब इसमें कह रहा है कि लिथियम के लिथियम के पास क्या होता है, हाई पोलराइजेशन कैपेबिलिटी होती है। हमने आपको बताया भी अभी कि लिथियम का साइज छोटा होता है और जितना छोटा कैटायन का साइज होता है वो उतना ज़्यादा पोलराइजेशन को कॉज कर पाता है। समझ में आ रही है आपको बात है। इसका मतलब ये हमारा रीजन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है। तो हमारा इसमें क्या है, ए जो है वो ए आर जो है वो ए का बिल्कुल करेक्ट रीजन है और दोनों के दोनों स्टेटमेंट कैसे हैं, सही है। तो देखिए इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ये जो फोर्थ ऑप्शन जो लिखा हुआ है यही हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्या लिखा हुआ है, both A and R are true. देखिए असर्शन भी ट्रू है और रीजन भी ट्रू है, and R is correct explanation of A, यानी का रीजन जो है वो ए का करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो हमारा इसमें आंसर कौन सा हो जाएगा, इसमें फोर्थ वाला आंसर हो जाएगा। समझ में आपको बात है। चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। सो स्टूडेंट्स देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वही मैचिंग टाइप ही है। तो देखिए इसमें क्या है, जो हमारे पास लिस्ट यानी जो हमारा पहला कॉलम जो बनाया है उसमें कुछ मॉलिक्यूल्स दिए गए हैं और हमारे पास जो सेकंड कॉलम जो है उसमें उनका Hybridisation दिया गया है, ठीक है। तो हमारी फिर से वही अप्रोच रहेगी। देखिए इसमें हमारा पहला ऑप्शन कौन सा है, एस एफ फोर, ठीक है। तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि एस एफ फोर जो होता है उसकी ज्योमेट्री जो होती है वो उसका शेप जो कैसा होता है वो होता है स्क्वायर प्लेनर, ठीक है। लेकिन उसकी ज्योमेट्री क्या होती है, ज्योमेट्री उसकी होती है ऑक्टाहेड्रल। और आपको अच्छे से याद होगा कि इसमें ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री जहाँ पर होती है उस वाले मॉलिक्यूल में कौन सा Hybridisation पाया जाता है, वेरी गुड, उसमें पाया जाता है S P three D two. इसका मतलब देखिए इनमें से कौन सा एस पी थ्री डी टू है, इसमें वन का ए इसमें है, ठीक है। देखिए इसमें कौन सा मिल जाएगा, इसमें हमको ए का फर्स्ट मिल जाएगा। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे हमारे पास ऑप्शंस जो अवेलेबल है वो देखिए थोड़े स्पेशल टाइप के, इसमें क्या लिखा हुआ है, देखिए हमने अभी तक तो एलिमिनेशन देख लिया था इसमें, लेकिन इस वाले में क्या है हमको एक ही चूज करना पड़ेगा। तो देखिए इसमें हमारा पहला ऑप्शन क्या लिखा हुआ है, ए का वन, तो हमारा देखिए पहली बार मिल गया इसमें हमारा आंसर। तो कौन सा हो जाएगा इसमें, हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन जो है वही इसमें बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आप चाहे इसमें फर्दर भी चेक कर सकते हैं। फिलहाल हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं, ठीक है। सो स्टूडेंट्स आज हम लोग आज बढ़ चुके हैं अपने लास्ट क्वेश्चन की ओर है। तो देखिए हमारा लास्ट क्वेश्चन जो है वो लिखा हुआ है कि the hybridisation of atomic orbitals of NO two negative comma NO positive and N H four positive respectively are. तो देखिए हमारे पास जो तीन नाइट्रोजन के कंपाउंड दिए गए हुए हैं इनके Hybridisation के बारे में पूछ रहा है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखिए अगर मान लीजिए इसमें एनओ टू नेगेटिव के बारे में बात कर लेते हैं तो नाइट्रोजन के वैलेंस में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, वेरी गुड, नाइट्रोजन के वैलेंस में होते हैं फाइव इलेक्ट्रॉन्स। और हमने आपको बताया था कि ऑक्सीजन जो होता है ऑक्सीजन को कंसिडर नहीं करना है, अब इसको समझ लीजिए वहां से वो गायब हो चुका है। अब इसमें क्या देखिए एक नेगेटिव चार्ज लगा हुआ है, इसका मतलब क्या होगा, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो एक्स्ट्रा होगा, हमको इसमें वन ऐड कर देना है और जब इसको टू से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा जाकर के इसमें थ्री इलेक्ट्रॉन पेयर्स मिल जाएंगे। समझ में आ रही है आपको बात है। और आप बहुत चीज जानते हैं कि अगर मान लीजिए किसी मॉलिक्यूल में थ्री इलेक्ट्रॉन पेयर्स होते हैं तो उसका Hybridisation क्या कहलाता है, वेरी गुड, वो Hybridisation कहलाता है sp2 Hybridisation. समझ में आ रही है आपको बात है, ठीक है। अच्छा अगर आगे बात कर लेते हैं, लिखा हुआ है NO2 है, देखिए फिर वही बात आएगी इसमें। अभी हमने क्या किया था, इसमें एक हमने इलेक्ट्रॉन को माइनस किया था इसमें जाकर के, इसमें क्या हमको इस, प्लस किया था, अब इसमें क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। तो five minus one upon two, इसमें क्या मिलेंगे हमको, दो इलेक्ट्रॉन पेयर्स मिलेंगे। और आप जानते हैं कि अगर मान लीजिए किसी बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन पेयर्स होते हैं तो उसकी ज्योमेट्री क्या कहलाती है, sp Hybridisation कहलाएगी। समझ में आ रही है आपको बात है, ठीक है। अब देखिए अब इसमें ऑप्शन वन इसमें कौन सा मिल जाएगा, देखिए पहले का sp2 और sp और बाकी का ऑप्शन मैच ही नहीं कर रहा है, इसका मतलब हमारा कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आज हम लोगों ने काफी सारे क्वेश्चन को सॉल्व किया है, ठीक है। तो I hope आपको आज के लेक्चर्स अच्छे लगे होंगे, आपको क्वेश्चन समझ में आए होंगे और आई होप आपको काफी सारी मदद मिली होगी। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे ऐसे और सारे क्वेश्चन लेके आएंगे क्योंकि हमारे पास अभी ज़्यादा टाइम अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो फिलहाल अपने आपके आने वाले एग्जाम के लिए best of luck and thanks for watching my video.